जिला कुल्लू के क्षेत्रीय अस्पताल में पंजाब केसरी की खबर का बड़ा असर हुआ है। पंजाब केसरी ने क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू में फर्श पर मरीज के इलाज की खबर प्रमुखता के साथ उठाई थी, जिसके बाद CPS सुंदर सिंह ठाकुर ने क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू में पहुंचकर औचक निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने अस्पताल में इलाज कराने आए मरीजों से संवाद किया और मरीजों को मिल रही निःशुल्क दवाएं और टेस्ट की सुविधा का भी जायजा लिया। साथ ही क्षेत्रीय अस्पताल प्रबंधन को मरीजों की सुविधा के लिए एक अन्य पर्ची काउंटर खोलने के निर्देश भी दिए। वहीं क्षेत्रीय अस्पताल कुल्लू में मदर एंड चाइल्ड अस्पताल में स्टाफ की कमी को लेकर CPS सुंदर सिंह ठाकुर ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
देखिए, आप देख रहे हैं कि कुल्लू अस्पताल में पिछले कुछ महीनों से एक सबसे बढ़िया जो यहाँ पे बनाया गया है, ये मुफ्त दवाइयाँ, सस्ती दवाइयाँ, सब्सिडी वाली दवाइयाँ, इनमें औचक आज मैं निरीक्षण कर रहा था कि इनमें सारी दवाइयाँ मिल रही है कि नहीं मिल रही है। तो मैंने पाया कि अधिकतर दवाइयाँ यहाँ पे अवेलेबल है, लेकिन आप आपकी जो एक आ, मीडिया में जो एक रिपोर्ट आई थी कि ज़मीन पे इलाज हो रहा है, वो मुझे बताया गया कि जो पेशेंट था वो एपिलेप्सी क्या थी, हाइपर फेंट हो गई थी, वो बेहोश हो गई थी, तो उसको बेहोश होने के बाद वो ज़मीन पे लेट गई थी, तो उसको वहीं इलाज हुआ था। मुझे लगा कि शायद बेड की कमी हो, लेकिन बेड की कमी कोई नहीं है। और हाँ, इतना ज़रूर है कि कुल्लू हॉस्पिटल में जो ये आ, मातृ ये शिशु, हाँ, और ये जो MCH mother child care hospital है, इसको खोला गया, इसकी पोस्टें क्रिएट नहीं है। अभी ये फाइनेंस में डिपार्टमेंट में ये मामला हमने भेज दिया है, लेकिन अभी जो सैंतीस डॉक्टरों के यहाँ पे है, सैंतीस के सैंतीस डॉक्टर यहाँ पे कुल्लू में पोस्टेड है, और मेरे ख्याल से अब बेहतर पहले से यहाँ पे व्यवस्था हुई है, लेकिन फिर भी बेहतर से बेहतरीन करने की तरफ हम अग्रसर हैं। हम चाहते हैं कि यहाँ पे सारी दवाइयाँ यहाँ पे मिले, मुफ्त जो यहाँ पे टेस्ट हो। अभी तक कोई बाढ़ की वजह से कुछ स्टाफ या कुछ इनका जो टेस्ट है रीएजेंट्स यहाँ पे नहीं पहुँच पाए। आज मैंने कहा है कि मुझे इसका वो नंबर देंगे, गाड़ी नंबर, वो स्पेशल उनको यहाँ आने की इजाज़त दी जाएगी पंडोह से, और मैं एसपी मंडी को कहूँगा कि वो वो गाड़ी को स्पेशल यहाँ पे भेजा जाए। उसके बाद कल काफ़ी स्थिति सामान्य होगी, जो अवेलेबल है और दवाइयाँ भी यहाँ पे अवेलेबल है। कुछ एक दवाइयाँ अगर बाढ़ की वजह से जो अभी पीछे से सप्लाई नहीं आई है, उसको भी सुचारू किया जाएगा। और इस बात पे हमेशा नज़र रखी जाएगी कि इस अस्पताल में जो भी गरीब, जो भी इलाज करने वाला आता है, उसका निःशुल्क इलाज हो, सभी डॉक्टर्स यहाँ पे मुहैया हो, ये हम सुनिश्चित करना चाहते हैं। इसी कड़ी में मैं आज यहाँ पे औचक, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बेड कैपेसिटी कम है। हम ये मानते हैं कि अब लोगों का विश्वास इस अस्पताल के लिए बढ़ रहा है, डॉक्टर भी अच्छे हैं, दवाइयाँ भी मिल रही है। प्राइवेट अस्पतालों में खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, लोग सरकारी अस्पताल में जो भी बेहतर इलाज इस सरकारी अस्पताल में मिल रहा है, इसी वजह से यहाँ ओपीडी भी बढ़ रही है। मुझे अच्छा लगा कि ओपीडी का बढ़ना एक शुभ संकेत है कि लोगों को विश्वास है इस हॉस्पिटल पे। तो ऐसे में और बेहतर सुविधा हो, इसके लिए हम प्रयासरत हैं। और जैसे ही एमसीएच की हमारी पोस्टें और क्रिएट होगी, अल्ट्रासाउंड भी अब यहीं पे हो रहा है, पचास पचास अल्ट्रासाउंड रोज़ हो रहे हैं, लेकिन उसके साथ में भी जो निःशुल्क दवाइयाँ यहाँ पे मिल रही है, निःशुल्क टेस्ट यहाँ पे मुहैया किए जा रहे हैं। बेहतरी से बेहतर से बेहतरीन करने की तरफ हमारा कदम अग्रसर है, हम उसके लिए पुरजोर प्रयास।
पंजाब केसरी टीवी के लिए कुल्लू से दिलीप ठाकुर की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal.kesari।